सो गाइस, जब भी आप बात करते हो राजनीतिक विचारकों की तो उसको दो श्रेणियों में विभाजित किया जाता है, दो भागों में बांटा जाता है। सबसे पहला पाश्चात्य जगत और दूसरा आपका भारतीय विचारक। जो पाश्चात्य जगत के विचारक हैं, पश्चिम के विचारक के नाम से भी जिन्हें हम जानते हैं, western thinkers भी कहते हैं, और दूसरे नंबर पे आपके भारतीय विचारक यानी जो इंडियन थिंकर्स भी कहते हैं। आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से सबसे ज़्यादा जो पाश्चात्य विचारक हैं ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। गाइज, कोई सा भी विचारक पढ़ रहे हो, चाहे आप भारतीय पढ़ रहे हो चाहे आप पाश्चात्य जगत का पढ़ रहे हो, तो आपको सबसे पहले इनके जीवन के बारे में अच्छे तरीके से पढ़ना है, क्योंकि इनके जीवन के बारे में जब आप अच्छे तरीके से पढ़ लेंगे तो आप लोगों को मूलभूत से आपको एक बेसिक स्ट्रक्चर मिल जाएगा कि ये व्यक्ति कैसी परिस्थितियों में था, कैसे विचार थे इसके, और आपको अच्छे तरीके से समझ में आ जाएगा उनके जीवन के हिसाब से भी। तो इसीलिए जब भी हम पाश्चात्य जगत के विचारकों की बात करते हैं तो उसमें सबसे पहला जो नाम है वो आता है प्लेटो का। तो आज की इस वीडियो में हम सबसे पहले प्लेटो के बारे में बारीकी से जानेंगे, जो आप लोगों को एग्जाम में आपकी बिल्कुल हेल्प करेगा, जीवन काल के बारे में, और प्लस में जो प्लेटो था उनके न्याय के ऊपर क्या कंसर्न थे, क्या विचार थे, क्या ऐसी आलोचनाएं करी इन्होंने, हर एक चीज़ न्याय से संबंधित आपकी कोई भी बात, कोई भी मन में विचार आपके जो प्रॉब्लम क्रिएट करने वाला होगा वो नहीं बचेगा। तो गाइस, सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं प्लेटो के जीवन परिचय से। और यहाँ पर हमने बताया जो प्लेटो का जो जीवन काल था वो 428 ईसा पूर्व से लेकर तीन सौ सैंतालीस ईसा पूर्व तक रहा ये जीवन काल। दूसरी बात, प्लेटो का जन्म कहाँ हुआ? यूनान में हुआ। तीसरी बात, जो प्लेटो है इनके पिताजी का नाम क्या था? ऑरेस्टिन नाम था। और इनकी जो माताजी थी उनका नाम था पेरी पेरिसियन। क्या नाम था उनकी माताजी का नाम? पेरिसियन। आपको ये भी याद रखना है। और जब प्लेटो जब प्लेटो का जन्म होता है तो जो पूरा का पूरा यूनान था, आपको मैंने बताया अभी यूनान में प्लेटो का जन्म हुआ था। यूनान दो भागों में विभाजित था, सबसे पहला एथेंस में और दूसरा स्पार्टा में। प्लेटो जिस काल में विभाजित था उस समय इन दोनों के बीच में युद्ध भी हुआ था, जिसके अंदर थ्यूसीडाइस ने अपनी जो बुक है उसके अंदर बहुत अच्छे तरीके से वर्णन किया है। जब हम आईआर पढ़ाएंगे तब हम इसके बारे में बताएंगे। अब यहाँ पर जो बेसिकली यूनान को आप देखते हो कि दो भागों में विभाजित था, तो यूनान दोनों भाग उसके अलग-अलग चीज़ों के लिए प्रसिद्ध थे। जैसे एथेंस की बात करते हैं तो एथेंस जो था वो मानसिक शिक्षा के लिए केंद्र था, और वहीं स्पार्टा जो था वो क्या था, शारीरिक शिक्षा का केंद्र था। आपको ये भी ध्यान रखना है। मात्र 20 वर्ष की आयु में जो प्लेटो था, प्लेटो ने सुकरात के पास जाकर शिक्षा ग्रहण करना शुरू कर दिया। यानी हम कह सकते हैं कि भाई जो सुकरात के पास चले गए, कौन? प्लेटो। किस लिए गए? शिक्षा ग्रहण करने के लिए। किस वर्ष की आयु में गए? तो 20 वर्ष की आयु में गए।
इस तरीके से हम ये कह सकते हैं कि जो सुकरात थे वो प्लेटो के कौन थे? गुरु थे। सुकरात जी ऐसे कौन थे? वो तर्क विद्या में माहिर थे। किसमें माहिर थे? तर्क विद्या में माहिर थे। इसके साथ साथ आपको ये भी रखना है याद कि एथेंस तथा स्पार्टा में उस समय क्या था? निरंकुश राजतंत्र था। क्या था? निरंकुश राजतंत्र था। और सुकरात ने इनकी आलोचना करी थी। क्या करी थी? आलोचना, इनकी बुराई, इनको काफी ज्यादा क्रिटिसाइज किया था और जिस कारण से सुकरात को मृत्युदंड दे दिया गया। कब सुकरात को मृत्युदंड दिया गया, ये डेट आपको याद रखनी है, 399 ईसा पूर्व में सुकरात को क्या किया गया? मृत्युदंड दे दिया। अब सुकरात के मृत्युदंड के बाद में प्लेटो ने क्या कर दिया? यूनान छोड़ दिया। और यूनान छोड़ने के बाद में क्या है, वो कहाँ चले जाते हैं? विश्व भ्रमण के लिए चले जाते हैं। अब एक विचारक है जिनका नाम है मैक्सी। मैक्सी ने कहा उस समय कि भाई प्लेटो में सुकरात ने पुनः जन्म दे लिया है। ऐसा क्यों कहा मैक्सी ने? क्योंकि काफी हद तक जो प्लेटो के विचार थे वो सुकरात के विचार से मिलने लगे थे। सुकरात जिस तरीके की आइडियोलॉजी रखता था उसी तरीके की आइडियोलॉजी जो है प्लेटो भी रखने लगा था। और इसी कारण से मैक्सी जैसे विचारकों ने कहा है कि प्लेटो में सुकरात ने पुनः जन्म ले लिया है। अब यहाँ पर आप देखेंगे कि भाई प्लेटो जी जो है वो यूनान छोड़कर विश्व भ्रमण के लिए निकल जाते हैं और विश्व भ्रमण के दौरान वो मगध पहुँचते हैं। जी हाँ, मगध भारत का ही, जिसे आप वर्तमान समय में पटना या पाटलिपुत्र के नाम से जानते हैं। तो मगध पहुँचा कौन? प्लेटो मगध पहुँचा और यहाँ पर उन्होंने सबसे बड़ी बात वर्ण व्यवस्था देखी। और इस वर्ण व्यवस्था आपको पता है कि भाई वेदों के अनुसार चार वर्ण हैं, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र। और इन चारों के अलग-अलग कर्तव्य हैं। शिक्षा दीक्षा काम करने का ब्राह्मण का, सुरक्षा, राजपाट, शासन प्रशासन, सैनिक गतिविधियों में भाग लेने का भाग किसका? क्षत्रिय वर्ण का, व्यापार संबंधित और तीनों वर्णों की सेवा करने के लिए शूद्र के लिए। तो इस तरीके से हमने बांट रखा है। तो यहाँ पर आपने देखा कि भाई जो वर्ण व्यवस्था मौजूद थी इससे प्लेटो बहुत ज़्यादा प्रभावित हुआ और इसी कारण से जो प्लेटो ने आगे चल के जो न्याय का आधार बताया न्याय के बारे में, तो कर्तव्य पालन ही कहा। अगर हर एक व्यक्ति अपने कर्तव्यों का अच्छे तरीके से पालन करता है तो वो न्याय कर रहा है। इसके बाद में आगे चल के हम देखते हैं जो प्लेटो है वो दोबारा यूनान चले जाते हैं। ठीक है, कब जाते हैं यूनान? यहाँ पर मैंने आप लोगों के लिए डेट लिखी हुई है तीन सौ सतासी ईसा पूर्व में। और वहां पर उन्होंने क्या किया, इसी सन में एक उन्होंने संस्था खोली जिनका नाम क्या रखा इन्होंने, अकादमी। आपका नाम याद रखना है, अकादमी नामक संस्था खोली। किसने खोली? तो प्लेटो ने खोली। साथ ही साथ 388 में उन्होंने एक पुस्तक की रचना करी जिसका नाम क्या था, रिपब्लिक। ये रिपब्लिक पुस्तक ही है जो प्लेटो के न्याय सिद्धांत का वर्णन करता है। यानी जब हम प्लेटो की इस बुक को, रिपब्लिक को पढ़ते हैं तो इसके अंदर ही हमें प्लेटो के न्याय के सिद्धांत का वर्णन मिलता है।
इसके बाद उन्होंने दार्शनिक राजा के बारे में जो न्याय, इस अगर हम बात करें, इसके बाद उन्होंने क्या किया कि दार्शनिक राजा के बारे में बताया है। और प्लेटो ने जो दार्शनिक राजा के बारे में बताया है वो उन्हें क्या देना चाहते थे, एक व्यवहारिक रूप देना चाहते थे, परंतु ऐसा हो ना सका। और जो प्लेटो जिस हिसाब के दार्शनिक राजा बनाना चाहते थे अपने राज्य के, वैसा हो नहीं पाता। ऐसा क्यों नहीं हो पाता? क्योंकि राजा जो था उस पर बहुत ज़्यादा प्रतिबंध लगा दिए गए थे, कह सकते हैं राजा के ऊपर भी बहुत सारे कर्तव्य थोप दिए थे और राजा उसको हैंडल नहीं कर पाता। हम देखते हैं इसके बाद में इन्होंने एक दूसरी पुस्तक लिखी जिसका नाम था द लॉज. क्या नाम था बुक का नाम? द लॉज बुक का नाम था। और प्लेटो की अगर वास्तविक अगर हम बात करते हैं तो एरेस्टोक्लिक्स, उनका वास्तविक जो नाम था वो क्या था? एरेस्टोक्लिक्स नाम था। लेकिन प्लेटो का नाम प्लेटो कैसे पड़ गया? उनके जो बाएं थे, उनके जो कंधे थे वो काफ़ी चौड़े थे और काफ़ी कंधे चौड़े होने के कारण उन्हें क्या कहा जाने लगा? प्लेटो। ध्यान रखना है आपको, प्लेटो का असली नाम एरेस्टोक्लिक्स नाम था इनका। साथ ही साथ अब हम बात करते हैं कि भाई जो प्लेटो थे वो किस प्रकार की शैली में लिखते थे। तो वो प्लेटो जो थे वो दो प्रकार की शैलियों में लिखते थे। सबसे पहली थी निगमनात्मक शैली और दूसरी थी आपकी संवाद शैली। निगमनात्मक जो शैली थी वो किसे कहते हैं? यह सामान्य से विशिष्ट की ओर जाती है, इसे हम बोलते हैं निगमनात्मक शैली। और दूसरी होती है संवाद शैली, जिसमें वार्तालाप की शैली होती है। यह शैली प्लेटो ने अपने गुरु सुकरात से सीखी थी, क्योंकि वो बात बात पे बहुत ज़्यादा क्वेश्चनिंग होता है और उसका आंसर इस तरीके से दिया जाता है, वो वार्तालाप में होती है। प्लेटो ने अपनी जो अधिकतर पुस्तक है वो संवाद शैली में ही लिखी है, इसी का प्रयोग किया है। और सुकरात ने, अगर हम बात करते हैं सुकरात जी की, तो उन्होंने कोई भी पुस्तक की रचना नहीं करी। और हमें जो ज़्यादातर हमें अगर जानकारी भी मिलती है सुकरात के बारे में, तो वो प्लेटो के अधिकतम जो ग्रंथ है, जो प्लेटो के अधिकतम पुस्तकें हैं, जो प्लेटो की अधिकतम रचनाएं, उन्हीं से हमें क्या होता है, प्लेटो के सुकरात के जीवन के बारे में हमें पता चल जाता है। सुकरात का एक चीज़ मानना था कि भाई सद्गुण ही ज्ञान है। सद्गुण यानी आपको, आप में सारे गुण हैं तो आप पूरे ज्ञान से परिपक्व हैं। ये किनका कहना था? ये सुकरात जी का कहना था। अब हम बात करेंगे प्लेटो के द्वारा कुछ लिखी गई पुस्तकों। अगर आपके एग्जाम में प्लेटो से लिखित रूप में कोई भी क्वेश्चन आता है, आप ग्रेजुएशन, पोस्ट ग्रेजुएशन में यूजीसी नेट की तैयारी कर रहे हैं या फिर आप लोग यूपीएससी वगैरह के मेंस की तैयारी कर रहे हैं, तो उसमें आप इंट्रो में वो सारी बातें लिख सकते हैं अगर आपसे प्लेटो के जीवन के बारे में पूछा जाता है तो। अब प्लेटो ने कौन-कौन सी पुस्तक लिखी, हम यहाँ पर बहुत सारी पुस्तकें हैं लेकिन हम मेन मेन पुस्तक के बारे में बात करेंगे। सबसे पहले द जो रिपब्लिक बुक है, सबसे इंपॉर्टेंट बुक है, वो कब लिखी गई? तीन सौ अस्सी ईसा पूर्व में। इसमें किस चीज़ का चित्रण है? दार्शनिक राजा के बारे में बताया गया है। इन्होंने अपने दार्शनिक राजा को व्यवहारिक रूप देना चाहते थे लेकिन ऐसा नहीं हो हो सका।
अब उन्हीं के पास में एक जगह थी सिसली नाम है, और सिसली की राजधानी जो है यहाँ पर सिसली की राजधानी है जिसका नाम है सिराक्यूज। यहाँ के एक राजा थे जिनका नाम था दियोनिसिस फर्स्ट। क्या नाम था? दियोनिसिस फर्स्ट। फिर से मैं रिपीट कर रहा हूँ, उनके जहाँ उन्होंने यूनान में इसकी रचना करी तो वहाँ पर बगल में एक सिसली नाम का प्रदेश था और वहाँ पर उसकी राजधानी थी जिसका क्या नाम था? सिराक्यूज नाम था, और उनके शासक थे जिनका नाम था दिया दियोनिसिस प्रथम। उन्होंने इनके ऊपर ये पूरा का पूरा दार्शनिक राजा बनाने की कोशिश करी, पर वो क्या रहते हैं? असफल रहते हैं। अब इनकी असफलता का क्या कारण था, अब आपको मैंने वैसे तो ऊपर बताया था, लेकिन बट फिर भी समझिए कि राजा के ऊपर उन्होंने क्या किए थे, अत्यधिक जो प्रतिबंध है इन्होंने वो प्रतिबंध लगा दिए थे और वो व्यवहारिक रूप से लागू नहीं हो पा रहे थे। इसी कारण से क्या देखते हैं हम, जो अरस्तु है वो असफल हो जाता है। दूसरी पुस्तक है द लॉज, मैंने जिसके बारे में आपको बताया भी था। ये दियोनिसिस जो प्रथम था उसकी घटना से काफ़ी ज़्यादा प्रभावित ग्रंथ था और ये विधि पर शासन करने पर बल देता है। विधि पर शासन करने का मतलब क्या है, निरंकुश सत्ता बेशक से है पर वो कानून के अकॉर्डिंग ही शासन करे। इसके बारे में अब मैं आपको बता देता हूँ। वैसे रिपब्लिक को वैसे दस भागों में बांटा गया है और एक राइटर है जिनका नाम है अर्नेस्ट बर्कर, उन्होंने रिपब्लिक को पांच भागों में बांटा है। इसके अलावा अगले एक राइटर हैं जिनका नाम है लियोस सार्डस, इन्होंने चार भागों में विभाजित किया है। और इसके बाद में अगले जो विचारक है जिनका नाम है रसल, उन्होंने क्या किया है कि जो रिपब्लिक बुक है उसको तीन वर्गों में बांटा है। इसके अलावा जो लॉज नामक पुस्तक है इसको बारह भागों में बांटा जा सकता है। इसके बाद में अगली पुस्तक थी, इनका नाम था स्टेट्समैन। ये क्या है, इसमें इन्होंने संविधानों का वर्गीकरण किया है। किसका वर्गीकरण किया है? संविधानों का वर्गीकरण किया है। इसके बाद अगली पुस्तक है जिसका नाम है मीनो। मीनो सबसे पहले अगर हम बात करते हैं न्याय शब्द का प्रयोग अगर किस में हुआ तो यहाँ पर चर्चा मीनो बुक में हुई है। बट अगर हम बात करते हैं कि इसकी न्याय की व्याख्या कहाँ पर की गई है तो न्याय की जो व्याख्या है वो रिपब्लिक नामक पुस्तक में की गई है। इसके अलावा कुछ और भी बुक्स हैं, यहाँ पर आप देख लेंगे प्लेटो की। सबसे पहले आपका प्रोटोगोरस, यूथिफ्री, कोटो और ओपोलॉजी, ये सभी की सभी संवाद शैली में लिखी गई है। ये भी पुस्तक आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है, आप ये भी याद रखेंगे कि ये किसने लिखी है। ये <clears throat> अरस्तु के गुरु जो थे प्लेटो, उन्होंने ही इसकी रचना करी है। अब यहाँ पर प्लेटो के विचार में दार्शनिक राजा के बारे में बताया गया है। तो प्लेटो के विचार में अगर हम मूलभूत माने तो विश्व को दो भागों में बांटा जाता है दार्शनिक राजा के अकॉर्डिंग। तो सबसे पहला है कि विचारों की दुनिया और दूसरा भौतिकवादी दुनिया। तो प्लेटो के विचार में एक एक दुनिया जो होती है वो उन्होंने दुनिया में जो लोग थे उनको दो भागों में बांटा। सबसे पहले विचारों की दुनिया और दूसरी थी भौतिकवादी दुनिया। और प्लेटो के विचारों का स्रोत अगर हम देखें तो सत्य है। सत्य को उन्होंने दो भागों में बांटा है, कैसा? सबसे पहला देखो हेराक्लिटस और दूसरा पैरामिंडिस। जो हेराक्लिटस शब्द है यानी सत्य को दो भागों में बांटा है उन्होंने, हेराक्लिटस और पैरामिंडिस। विश्व परिवर्तनशील है, ये किन का मानना था? हेराक्लिटस का। और पैरामिंडिस का सत्य हमेशा स्थायी है लेकिन इसकी परछाई परिवर्तनशील है, आपको ये भी याद रखना है। अब भाई दार्शनिक राजा जो है उनके आधार अगर हम बात करें तो तीन भागों में बांटा गया है। सबसे पहले उनकी उत्पत्ति के लिए केव, केव थ्योरी की बात करी है, फिर डिवाइड थ्योरी की बात करी है, फिर थ्री एप्पल थ्योरी की भी बात करी है। तो केव थ्योरी मतलब गुफा का सिद्धांत के बारे में बात की है। तो यहाँ पर क्या बताया कि भाई ज्ञान का रास्ता टेढ़ा मेढ़ा होता है, ग्लाउकन ने इसका खंडन किया है कि भाई केव थ्योरी का मतलब है कि अगर आप ज्ञान पाना चाहते हो, सत्य का प्राप्त करना चाहते हो तो आपको इतना ईजीली नहीं मिलेगा, उसके लिए आपको बहुत मेहनत करनी पड़ती है, उसका रास्ता टेढ़ा मेढ़ा होता है। दूसरे नंबर पे आता है आपका डिवाइड थ्योरी, थ्योरी जिसे विभाजन रेखा का सिद्धांत भी बोलते हैं। इसको दो भागों में बांटा जाता है, एक रेखा है जैसे आप मान सकते हो ये, इसके दो कोने होते हैं, दो छोर होते हैं, एक आत्मा है और दूसरा दृष्टि है। यानी जब भी, भी आत्मा और दृष्टि को हम एक साथ जोड़ देते हैं तो सत्य का ज्ञान की प्राप्ति हो जाती है। डिवाइड थ्योरी की तरह इन्हें इन्होंने ये कहने की प्रयास किया है। इसके बाद में थर्ड नंबर पे आता है आपका थ्री एप्पल थ्योरी। इन्होंने क्या कहा है कि भाई थ्री एप्पल थ्योरी के तरह से इन्होंने दार्शनिक राजा के बारे में बताने की प्रयास किया है। इन्होंने क्या कहा है कि भाई हम तीन तरह के एप्पल लेंगे, कच्चे एप्पल, पक्के एप्पल और एक खराब एप्पल। तो हम क्या करेंगे कि जो कच्चा एप्पल होगा उसको हम प्रिजर्व कर देंगे, हम इसको बचा के रख देंगे कि भैया कल को जब ये पक जाएंगे तभी उसको खाएंगे। और पके एप्पल को क्या करेंगे, हम इसको उसी समय खा लेंगे, लेकिन ख़राब एप्पल को हम क्या करेंगे, फेंक देंगे। इन्होंने ये बात करी। तो जो प्लेटो का न्याय का सिद्धांत था वो कुछ इसी प्रकार का था कि जब तक आप लोग देखते हैं कि भाई कोई भी चीज़ है उसकी आपको पूरी नीड है तो आप उसको भविष्य के लिए अगर बचा सकते हो तो उसको प्रिजर्व भी करिए, नहीं तो अगर आप नहीं कर सकते तो उसको ख़त्म कर दीजिए। इसके, इस थ्योरी के कारण ही उन्होंने कहा था, भी आगे मैं आपको बताऊंगा कि एक देश होता है, एक देश के अंदर अगर कुछ अपाहिज लोग होते हैं तो प्लेटो का कहना था कि भैया उनको हमेशा हमें पहाड़ से फेंक देना चाहिए, क्योंकि वो हमेशा अपने परिवार और अपने जो देश है उसका खर्च बढ़ाता है और ख़ुद इतनी मेहनत नहीं करता जितना उसकी खपत होती है। इसीलिए हमें अगर हम ऐसे व्यक्तियों को मार भी दें तो देश के साथ अन्याय नहीं होगा। तो वहाँ पूरी की पूरी सामूहिकता के बारे में बात करते हैं प्लेटो। अब यहाँ पर प्लेटो का जो न्याय का सिद्धांत की अगर हम अध्ययन की बात करते हैं तो ये सबसे पहला स्रोत कहाँ का है, रिपब्लिक से न्याय के बारे में जानकारी मिलती है हमें। और जब प्लेटो ने न्याय का सिद्धांत दिया तो उस समय तीन सिद्धांत जो थे प्रचलित थे। सबसे पहली बात परंपरागत सिद्धांत। इस परंपरागत सिद्धांत को दो तरीके के विचारक जो थे उन्होंने बढ़ा ही दिया था। पहला सिफालस और आपका पॉलीमार्क्स। सिफालस जो था उनका क्या कहना था, उनका कहना था कि भैया अगर आप सत्य बोलते हो और दूसरों का ऋण जो है समय से चुका देते हो तो ये क्या कहलाता है, न्याय कहलाता है। लेकिन प्लेटो ने इन दोनों विचारों का खंडन किया, सिफालस के पूरे के पूरे विचारों का खंडन किया। और किस आधार पर खंडन कहा कि अगर इन्होंने कहा कि अगर आपके शत्रु देश के किसी सिपाही ने आपको पकड़ लिया और आपसे आपके देश की खुफिया जानकारी मांगी जा रही है, तो ऐसी परिस्थिति में अगर आप सत्य बोलते हो, अपने देश की खुफिया जानकारी उन्हें दे देते हो, तो आप लोग अपने देश के साथ अन्याय करेंगे। ऐसी परिस्थिति में सत्य बोलना उचित नहीं होगा। परिस्थितियों, ऐसी परिस्थितियों के आधार पर हम सत्य बोलना न्याय नहीं कहला सकते। दूसरी बात इन्होंने कही थी, अगर हम उचित समय पर जिनसे हमने ऋण लिया है अगर हम उनका ऋण चुका दें तो वो भी न्याय होगा। तो प्लेटो जी इनका भी खंडन करते हैं और कहते हैं कि भाई आज के समय में आपने अपने मित्र से कुलाड़ी जो है उसको उधार लिया है, परंतु छः महीने बाद जब आप उसे वापस करने जाते हो तो आप देखते हो कि भाई वो जो दोस्त है आपकी उसकी मानसिक स्थिति कुछ ठीक नहीं है, अच्छी नहीं है, और अगर आप उसको कुल्हाड़ी दोगे तो वो कुल्हाड़ी से आपकी भी जान ले सकता है और दूसरों की भी जान ले सकता है। तो ऐसी स्थिति में उसे कुल्हाड़ी देना भी क्या होगा, दूसरों के लिए अन्याय हो जाएगा। तो हम क्या कह सकते हैं कि भैया ये भी इन्होंने खंडन किया, सत्य बोलना और उचित समय पर आप अगर किसी का ऋण चुका देते हो तो वो भी न्याय नहीं कहलाता। अगला है आपका पॉलीमार्क्स। पॉलीमार्क्स इन्होंने क्या कहा कि भाई उचित व्यवहार करना, यानी उचित व्यवहार के बारे में बात करी थी उन्होंने कि अगर आपका जो मित्र है उससे मित्रता जैसा व्यवहार करो, जो आपका शत्रु है उससे बुरा व्यवहार करो, इन्होंने ऐसी बात करी थी। तो मित्रों के साथ अच्छा व्यवहार करना चाहिए, परंतु प्लेटो ने इस बात का भी खंडन किया और कहा कि आजकल की परिस्थिति बदल रही है और मनुष्य अपने शत्रुओं को भी मित्र बना लेता है और व्यक्ति इसमें सफल भी हो रहा है। इसीलिए व्यक्तियों को क्या नहीं करना चाहिए कि भैया हम शत्रुओं से हमेशा बुरा व्यवहार नहीं करना चाहिए। हो सकता है कि अगर वो आपका शत्रु है तो वो किसी कारण की वजह से शत्रु होगा, अगर आप उस कारण को ठीक कर दो तो शायद वो आपसे दोस्त बन सकता है। तो ज़रूरी नहीं है शत्रुओं के साथ हमेशा ही आप क्या करो, बुरा व्यवहार करो। ये पहले सिद्धांत थे परंपरागत। दूसरे सिद्धांत है क्रांतिकारी सिद्धांत, इसका भी प्लेटो जी ने खंडन किया है। ये जो क्रांतिकारी सिद्धांत है आप देखोगे थेसी मार्क्स जो नाम के विद्वान थे उन्होंने दिया था, इसका प्रतिपादन किया था और उनका कहना था कि भाई जो अन्याय है वो न्याय की दृष्टि से श्रेष्ठ है। अब आपसे मैं पूछूं अन्याय क्या कभी न्याय की दृष्टि से श्रेष्ठ हो सकता है? नहीं हो सकता, आप भी मना करोगे। इसी वजह से प्लेटो ने भी इसका खंडन किया और इन्होंने क्या कहा कि भाई अन्याय जो है वो श्रेष्ठ है और शक्तिशाली का हित करना ही न्याय है, शक्तिशाली का हित करना ही न्याय है। दूसरी बात, अन्याय जो है न्याय से अच्छा है, ये बिल्कुल भी अच्छा नहीं है मेरे विचारों से भी। यदि शासक जिसे प्रशंसा मिलती है कि वह न्याय करता है, परंतु प्लेटो ने इस बात का भी खंडन किया। फॉर एग्जाम्पल मैं आपको बता देता हूँ, हर एक देश में कुछ अमीर लोग होते हैं, सिर्फ और सिर्फ राजा उन्हीं के हित के बारे में सोचेगा तो क्या ये न्याय होगा? शक्तिशाली लोगों के साथ में अगर ऐसा किया जाएगा तो न्याय होगा। पहले के विचारक ऐसे थे, वो शक्तिशाली जो लोग थे वो बहुत लोगों का भरण पोषण करने में मदद करते थे, इसीलिए लोग उसे न्याय भी कहते थे और उसकी दमनकारी नीतियों को सह भी लेते थे चुपचाप, क्योंकि उससे संतुलन था।
पहले के टाइम पे। पर प्लेटो इसका खंडन करते हैं और कहते हैं कि भाई शासन जो है एक प्रकार की कला है और शासक हमेशा ऐसा होना चाहिए जिसने लोगों का कल्याण करने का उद्देश्य हो और सामाजिक न्याय की वो स्थापना करे। हमेशा शासक ऐसा होना चाहिए। इसीलिए शक्तिशाली का हित करना ही न्याय नहीं माना जा सकता। अन्याय कभी भी न्याय से श्रेष्ठ नहीं हो सकता। भले ही झूठ की विजय हो रही हो, परंतु जो विजय होती है वो अंत में सत्य की ही होती है। तो ये दो सिद्धांत अब तक आपने देखे, पहला क्रांतिकारी सिद्धांत और इससे बाद में आपने परंपरागत सिद्धांत। तो ये दोनों के दोनों आप लोगों ने पाया कि भैया प्लेटो ने इन दोनों का खंडन किया। और तीसरा है व्यवहारवादी सिद्धांत। ये किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया है? ग्लाउकन के द्वारा प्रतिपादित किया गया है। अब प्लेटो जी जो है वो इन्हें भी, इनका भी खंडन कहते हैं और क्या कहते हैं कि न्याय का भय शिशु ही कमजोर की आवश्यकता है। भाई ग्लाउकन का कहना था कि भाई न्याय की जरूरत जैसे कमजोर लोग होते हैं ना उनको पड़ती है, बच्चों को पड़ती है न्याय की व्यवस्था, न्याय जैसी चीज़ों की जरूरत। तो प्लेटो ने इस बात का खंडन किया, ऐसा नहीं है कि भाई न्याय जैसी जो व्यवस्था है इसकी आवश्यकता हर एक को पड़ती है। और इसमें क्या कहा कि हम न्याय के नियमों का पालन इसलिए करते हैं ताकि समाज में सभी का कल्याण हो सके। ये नहीं कि किसी को कोई बहुत ही ज़्यादा कमज़ोर है तो उसको न्याय की आवश्यकता है, ऐसा नहीं है। न्याय सामाजिक नियमों को बनाए रखने के लिए, समाज का उचित तरीके से पालन हो नियमों का, इस चीज़ को बनाए रखने के लिए ही न्याय का, न्याय व्यवस्था होती है। न्याय की आवश्यकता सिर्फ गरीब और कमज़ोर वर्गों को नहीं, बल्कि प्रत्येक व्यवस्था समाज में बनी रहे। हर एक कोई, अब भाई फॉर एग्जांपल शासन चल रहा है अभी, लेकिन कमज़ोर वर्ग कमज़ोर वर्ग कोई न्याय की आवश्यकता पड़ेगी ऐसा नहीं हो सकता। यहाँ पर न्याय की व्यवस्था अमीर लोगों को भी पड़ सकती है। कैसे? जब जनता विरोध कर दे सरकार का, तो अगर न्याय वहाँ पर रहेगा तो न्यायपूर्ण रूप से शासन व्यवस्था भी चल पाएगी। अगली चीज़ हम यहाँ पर देखेंगे, व्यवस्थित शासन में ही अच्छा जीवन जिया जा सकता है और इसके अलावा अव्यवस्थित शासन में अच्छा जीवन नहीं जिया जा सकता, ये प्लेटो जी का कहना था। और प्लेटो ने उपरोक्त सिद्धांतों का खंडन भी किया, जैसा कि मैंने भी आपको बताया, और अपने न्याय के सिद्धांत का वर्णन किया है। अब भाई प्लेटो का न्याय का सिद्धांत क्या था, आप जरा इसको देख ले। अब तक हमने ये बात करी कि प्लेटो जी ने तीन न्याय के सिद्धांत थे जो पहले से मौजूद थे, उन तीनों का खंडन किया। और यहाँ पर क्या कहा कि प्लेटो का कहना था कि हम बीमार पड़ जाते हैं, उस स्थिति में हमें अच्छे चिकित्सक की आवश्यकता पड़ती है। ठीक उसी प्रकार हमें अगर हमारा जूता फट जाता है तो उसे मरम्मत करवाने के लिए भी हमें अच्छे दास्तकारों की आवश्यकता पड़ती है। वैसे ही शासन करने के लिए भी एक अच्छे दार्शनिक राजा का होना ज़रूरी है, जो प्रत्येक परिस्थिति को समझे और उन परिस्थितियों को समझने के बाद ही भाई अच्छी कला से, अच्छी तरीके से शासन व्यवस्था चला सके। क्योंकि शासन व्यवस्था क्या है, एक कला है।
और ये कला क्या है जो चुनाव के द्वारा महारथी व्यक्तियों में स्थापित करनी होगी। यानी अगर हम देखें कि वंशानुगत सिर्फ शासन का हस्तांतरण हो रहा है तो ऐसा भी हो सकता है कि भाई जहाँ एक श्रेष्ठ राजा आया तो उसके बाद कोई निकम्मा राजा भी आ सकता है। इसीलिए शासन एक इतनी अच्छी व्यवस्था है तो हमें क्या करना होगा उसको कि खुद व्यक्ति चुने कि भाई ये व्यक्ति मेरे लिए श्रेष्ठ रहेगा। इसी प्रकार से सुकरात जी का भी कहना था कि एथेंस में ऐसी स्थिति खराब, यानी एथेंस में युद्ध क्यों हो रहे थे, आपने देखा अभी हमने पढ़ा था एथेंस की स्थिति क्यों खराब हो रही है, उसका कारण ये था क्योंकि वहां पर लोकतंत्र पनप रहा था और इसीलिए अच्छे योग्य व्यक्ति जो है वो शासन में आने के प्रयास कर रहे थे। और जो शासन में अगर, लेकिन हम देखते हैं कि भाई जो पुराना निरंकुश है वो शासन अच्छे तरीके से चला नहीं पा रहे, इसीलिए दार्शनिक राजा का होना बहुत ज़रूरी है। वह प्राकृतिक नियमों का पालन करे जिससे क्या हो कि भाई शासन का भी अच्छे तरीके से संचालन हो सके। अगर आप देखेंगे तो उन्होंने क्या बताया है कि भाई मानव की आत्मा के तीन गुण हैं। सबसे पहला बुद्धि, नंबर दो शौर्य और तीसरे नंबर पे हम बात करते हैं तो तृष्णा। इनका क्या कहना था कि जिस व्यक्ति में बुद्धि के तत्व होंगे वो दार्शनिक वर्ग का होगा, जिसमें शौर्य की प्रधानता होगी वो सैनिक वर्ग में होगा और जिसमें तृष्णा होगी वह व्यक्ति उत्पादन का निर्माण करेगा। और इसके अंदर साथ ही साथ में आपको ये भी ध्यान रखना है, लेकिन जिस भी व्यक्ति में ये दोनों गुण पाए जाएंगे तो वो क्या करेगा, वो एक अच्छा दार्शनिक राजा बनने के योग्य होगा। तो इसी प्रकार से गाइस यही था प्लेटो के अनुसार न्याय का सिद्धांत। क्या अपने समय के न्याय का उन्होंने खंडन किया, क्या उनका जीवन परिचय था, कौन-कौन सी पुस्तकें लिखी और किस प्रकार से उनका जीवन रहा, कहाँ से उन्हें कुछ प्रेरणा मिली, कैसे वो सुकरात के शिष्य बने। आपको ये तमाम सवालों का जवाब I think इस वीडियो में मिल गया होगा। आशा करता हूँ गाइस आप लोगों को ये वीडियो बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। अधिक से अधिक मित्रों के साथ आप इस वीडियो को शेयर करने का प्रयास करेंगे और साथ ही साथ ऐसी ही मोर अपडेट्स के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करेंगे। तो चलिए गाइस मिलते हैं हम आपसे अपनी अगली वीडियो में। जय हिंद, जय Bharat, stay safe, stay healthy.